हेलो नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आप सभी का एक न्यू वीडियो में। दोस्तों YouTube channel पे Subscriber कितने तरीके से बढ़ाया जा सकता है? जैसा कि आप लोग को पता है कि YouTube पे हम लोग Subscriber बढ़ाना चाहते हैं तो ऐसे बहुत सारे तरीके हैं जिससे आप अपने YouTube channel पे Subscriber बढ़ा सकते हैं। और उसी में से एक ऐसा तरीका मैं आप लोग को इस वीडियो में बताऊंगा जो कि आप में से बहुत सारे लोग यूज नहीं करते, और इस तरीके को यूज करके आप अपने चैनल पे बहुत ज्यादा Subscriber बढ़ा सकते हैं। लेकिन मुझे नहीं पता कि आप लोग इस तरीके को क्यों नहीं यूज करते, या फिर आपको नहीं पता होगा शायद, इसलिए आप इस तरीके को यूज नहीं करते। तो आपको इस तरीके को यूज करना चाहिए और अपने चैनल पे Subscriber बढ़ाना चाहिए। इसमें आपको कोई भी ज्यादा एक्स्ट्रा काम नहीं करना पड़ेगा या फिर कोई भी एक्स्ट्रा ट्रिक आपको नहीं लगाना पड़ेगा। एक छोटा सा काम है और Subscriber अगर बढ़ रहा है तो वो काम बहुत अच्छा है, आपको करना चाहिए। तो चलिए मैं आप लोग को बता देता हूं कि कैसे बढ़ेगा, क्या है तरीका, कौन सा काम है, वो मैं आप लोग को इस वीडियो में बताता हूं। लेकिन अगर आपको ये वीडियो यूजफुल लगती है, पसंद आती है, तो आपको इस वीडियो को लाइक करना है और साथ में इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले ये बात करते हैं कि हम लोग अगर अपने YouTube channel पे Subscriber बढ़ाना चाहते हैं तो वो कौन-कौन सा तरीका है जिससे हम, हम लोगों के चैनल पे Subscriber बढ़ता है। सबसे पहला तो ये कि हम लोग अपने चैनल पे वीडियोस अपलोड करते हैं, फिर वीडियो वायरल होता है और वायरल होता है, बहुत सारे लोग उस वीडियो को देखते हैं तो उसमें कुछ लोगों को बहुत ज्यादा पसंद आ जाता है और वो लोग फिर से इसी तरीके का वीडियोज देखना चाहते हैं, इसलिए वो लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे सेलेक्ट कर लेते हैं। ये था पहला तरीका। उसके बाद YouTube ऐसे ऐसे ऑप्शन आपको देता है, ऐसा ऐसा फीचर ला करके देता है जिससे आपके चैनल पे Subscriber बढ़ सकता है। लेकिन आप में से काफी सारे लोगों को पता नहीं होता है और वो लोग अपने चैनल पे Subscriber नहीं बढ़ा पाते। तो चलिए उसी में से एक ऐसा तरीका है जो कि आप लोग को नहीं पता है और उससे आपके चैनल पर Subscriber बढ़ेगा। तो कौन सा तरीका है? तो आपको सबसे पहले क्या करना है, आपको क्रोम ब्राउजर को ओपन करना है और क्रोम ब्राउजर को ओपन करने के बाद इस तरीके का इंटरफेस आपको देखने के लिए मिलता है। तो यहाँ पे आप youtube.com search कर सकते हैं या फिर नीचे आपको YouTube का लोगो एक दिख जाता है, इस पे क्लिक कर देना है। जैसा आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको अपने YouTube channel को जो वाईटी स्टूडियो है, क्रिएटर स्टूडियो, उसको ओपन करना है। ओपन करने के लिए क्या करना है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो एरो आपको देखने के लिए मिलता है, इस पे क्लिक करना है। उसके बाद नीचे डेस्कटॉप साइट का ऑप्शन मिलता है, इस पे क्लिक कर देना है। जैसा आप इस पे क्लिक करेंगे तो इस तरीके का इंटरफेस आता है। तो मैं अब आप लोग को जूम करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे आपके YouTube channel का लोगो आपको दिखाई देगा, आपको इस पे क्लिक करना है। और जैसा आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे आपको YouTube studio का ऑप्शन देखने के लिए मिलता है, ये रहा, आपको इस पे लॉन्ग प्रेस करके रखना है। उसके बाद ये जो आपको फर्स्ट ऑप्शन देखने के लिए मिलता है open in new tab in group, आपको इस पे इस पे क्लिक कर देना है। जैसे इस पे क्लिक करेंगे तो नीचे साइड आप देख सकते हैं यहाँ पे दो YouTube का लोगो दिख रहा है। तो ये जो दूसरा YouTube का लोगो देखने के लिए मिलता है, इस पे क्लिक करना है। और जैसा आप इस पे क्लिक करेंगे तो आपके जो YouTube channel का वाईटी स्टूडियो है, क्रिएटर स्टूडियो, यहाँ पे ओपन हो जाता है। अब चलिए मैं आप लोग को सबसे पहले ये बता देता हूँ कि Subscriber कैसे बढ़ता है, उसके बाद इसको आप कैसे कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे जो आपके वीडियो का जो सेक्शन आपको देखने के लिए मिलता है, इस पे क्लिक करना है। और जैसा आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपके चैनल पे जो भी वीडियोज आप अपलोड करके रखते हैं वो सारा यहाँ पे शो करता है।
अब यहाँ पे Subscriber कैसे बढ़ेगा, क्या आपको काम करना चाहिए, ये बताने से पहले मैं आप लोग को ये दिखा देता हूँ कि जो मैं आप लोग को बता रहा हूँ इससे Subscriber कैसे बढ़ता है, ताकि आप लोग को अच्छे से समझ में आएगा। तो मैं यहाँ पे YouTube को मैंने यहाँ पे ओपन किया है और यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे टेक्निकल गुरुजी का चैनल मैंने यहाँ पे सर्च कर लिया है। तो यहाँ पे जो इनका सबसे लेटेस्ट वीडियो मैं यहाँ पे प्ले कर लेता हूँ। तो यहाँ पे मैंने इस वीडियो को प्ले किया, अब इसको मैं एंड तक कर देता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं इस वीडियो को मैंने एंड कर दिया है और यहाँ पे आप देख सकते हैं जो एंड स्क्रीन वगैरह लगाते हैं वो आ चुका है और यहीं से आपकी चैनल पे Subscriber बढ़ता है जो कि आप लोग यूज नहीं करते। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं ये जो है टेक्निकल गुरुजी, ये दो यहाँ पे चैनल को मेंशन करके रखे अपने वीडियो के लास्ट में यानी एंड स्क्रीन में। और अगर मान लीजिए कि मैं यहाँ पे टेक्निकल गुरुजी चैनल को मैंने अगर सब्सक्राइब नहीं करके रखा है और यहाँ पे मुझे लोगो देखने के लिए मिल रहा है, अगर मैं इस पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे सब्सक्राइब करने का ऑप्शन मिलता है और मैं यहाँ पे क्लिक करके इसको सब्सक्राइब भी कर सकता हूँ। और शायद आप में से काफी सारे लोगों को पता भी होगा कि एंड स्क्रीन में हम लोग अपने YouTube चैनल का लोगो लगा सकते हैं और वहां से Subscriber बढ़ता है, लेकिन बहुत सारे लोग इसको आलस की वजह से या फिर मुझे नहीं पता कि क्यों यूज नहीं करते। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं टेक्निकल गुरुजी अपना ब्लॉगिंग चैनल को भी यहाँ पे ऐड करके रखे हैं। अगर मैं इस पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हैं विजिट चैनल का ऑप्शन मिल रहा है, यानी यहाँ से भी मैं अपने दूसरे चैनल को भी, दूसरे चैनल में भी Subscriber बढ़ा सकता हूँ। यानी आप लोग को समझ में आ गया कि एंड स्क्रीन से आपकी YouTube चैनल पे कितना ज्यादा Subscriber बढ़ सकता है। तो अब इसको यूज कैसे करना है, एंड स्क्रीन में अपने YouTube चैनल का लोगो कैसे लगाना है, या फिर अगर आप अपने YouTube चैनल में दूसरे चैनल को अगर प्रमोट करना चाहते हैं तो उसको कैसे आप लगा सकते हैं, चलिए मैं आप लोग को बताता हूँ। तो यहाँ पे जो मैंने वाइट स्टूडियो ओपन किया, आपको ओपन कर लेना है। उसके बाद जिस भी वीडियो में आपको एंड स्क्रीन लगाना है, यानी अपने चैनल, अगर अपने खुद के चैनल पे Subscriber बढ़ाना है या फिर आपको कोई अलग चैनल उस पर अगर Subscriber बढ़ाना है तो उस वीडियो को आपको ओपन कर लेना है। आपको उस टाइटल पे क्लिक करना है। फिर यहाँ पे इस तरीके का इंटरफेस आपको देखने के लिए मिलता है। तो यहाँ पे आपको थोड़ा सा साइड स्क्रॉल करना है और यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको एंड स्क्रीन का ऑप्शन देखने के लिए मिलता है। मैं आप लोग को जूम करके दिखा रहा हूँ, आप यहाँ पे देख सकते हैं एंड स्क्रीन है, आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसा आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपकी वीडियो का जो एंड स्क्रीन होता है वो यहाँ पे ओपन हो जाता है। अब आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने यहाँ पे अपने YouTube चैनल पे भी अपना लोगो लगा करके रखा है और जो वीडियो को एंड तक देखेंगे और उन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो इस लोगो पे क्लिक करके वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। अब इसको कैसे लगाना है, तो सबसे पहले ये जो मैंने लगा करके रखा है इसको मैं यहाँ से हटा देता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे सारा क्लियर कर दिया। अब कैसे यहाँ पे आपको अपने YouTube चैनल का लोगो लगाना है तो आपको मैं जूम करके दिखाता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं अलाइनमेंट का आपको ऑप्शन मिलता है, इस पे क्लिक करना है। अगर आप अपने एंड स्क्रीन में वीडियो लगाना चाहते हैं तो वीडियो जो फर्स्ट ऑप्शन मिलता है इस पे क्लिक करके आप वीडियो सेलेक्ट कर सकते हैं। या फिर अगर आपको अपने YouTube चैनल का लोगो लगाना है या फिर कोई भी अलग चैनल को आपको लगाना है तो यहाँ पे सबसे पहले तो ये जो आपको सब्सक्राइब का ऑप्शन मिलता है आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आपकी वीडियो का जो एंड स्क्रीन है उसमें आपकी YouTube चैनल का जो लोगो है वो आ जाता है। उसके बाद आप इसको कुछ इस तरीके से यहाँ पे इस तरीके से सेट कर सकते हैं, जहां भी रखना है रख सकते हैं। या फिर अगर मान लीजिए कि आप अलग चैनल को भी अपने दूसरे चैनल को यहाँ पे एंड स्क्रीन में लगाना चाहते हैं, उस पर Subscriber बढ़ाना है तो क्या आपको करना है मैं आप लोग को दिखा देता हूँ। यहाँ पे फिर से आपको अलाइनमेंट का जो ऑप्शन देखने के लिए मिलता है इस पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं, एक सेकेंड, यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे आपको एक चैनल का ऑप्शन देखने के लिए मिलता है, आपको इस पर क्लिक कर देना है। और जैसा आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप कोई भी चैनल, YouTube का कोई भी चैनल यहाँ पे सर्च कर सकते हैं। तो मेरा यहाँ पे जो ब्लॉगिंग चैनल मैं उसी को यहाँ पे सर्च कर लेता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरे जो व्लॉगिंग चैनल राहुल एघरा व्लॉग्स मैंने यहाँ पे सर्च किया और यहाँ पे मेरा YouTube चैनल का लोगो दिखाई दे रहा है। तो आपको इस पे क्लिक करना है। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे तो इस तरीके का इंटरफेस देखने के लिए मिलता है। तो आपको यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे देख सकते हैं ये रेड आपको कस्टमाइज कस्टम मैसेज का आपको ऑप्शन देखने के लिए मिल रहा है। इस पर क्लिक करना और यहाँ पे आप कुछ भी सेकंड चैनल या फिर सब्सक्राइब दिस चैनल इस तरीके से आप लिख सकते हैं। तो मैं यहाँ पे सेकंड चैनल यहाँ पे लिख देता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे सेकंड चैनल लिखा और ये जो रेड लाइन हो गया था तो यहाँ पे अब ब्लू हो चुका है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरे वीडियो का जो एंड स्क्रीन है उसमें यहाँ पे मेरा जो दूसरा चैनल व्लॉगिंग चैनल वो आ चुका है। उसके बाद आप इसको यहाँ पे इस तरीके से कस्टमाइज भी कर सकते हैं और यहाँ पे आपको जो सेव का ऑप्शन देखने के लिए मिलता है उस पर क्लिक करके आपको सेव कर लेना है। और जैसा आप यहाँ पे सेव करेंगे तो आपके वीडियो के एंड स्क्रीन में आपका जो चैनल है वो लग जाएगा, या फिर अगर आप अपने दूसरे चैनल को प्रमोट करना चाहते हैं, उस पर Subscriber बढ़ाना चाहते हैं तो वो भी आप लगा सकते हैं और Subscriber बढ़ा सकते हैं। तो ये तरीका है जहां से आप अपने चैनल पे Subscriber बढ़ा सकते हैं और ये YouTube खुद बताता है कि इसको यूज करना चाहिए, लेकिन बहुत सारे लोगों को नहीं पता होता है, जिसके वजह से वो अपने चैनल पे Subscriber नहीं बढ़ा पाते हैं। और ऐसे ही बहुत सारे तरीके हैं जो YouTube खुद बताता है जिसको यूज करना चाहिए और उसे यूज करके आप अपने चैनल पे Subscriber बढ़ा सकते हैं। और वैसे आप लोग को नहीं पता होगा तो बहुत जल्द मैं एक एक करके सारे टॉपिक पर वीडियोस बनाऊंगा और अपने चैनल पे आप Subscriber कैसे बढ़ा सकते हैं ये मैं आप लोग को बताऊंगा। वैसे अगर आपको कोई भी कोई भी टॉपिक पर अगर वीडियोज देखना, कोई भी कंफ्यूजन है या फिर कुछ भी आप जानना चाहते हैं तो आप नीचे कमेंट करके बताइए, क्योंकि अब से जो मैं वीडियोस बनाने वाला हूं वो आप लोग के कमेंट के ऊपर, जो भी आप कमेंट करेंगे उस पर मैं वीडियोस बनाऊंगा। इसलिए आपको कमेंट करके कोई भी टॉपिक बताना, मैं उस पर वीडियोस बना दूंगा। तो बस फिलहाल इस वीडियो में इतना ही था। अगर आपको ये वीडियो यूजफुल लगी हो, थोड़ा सा भी इन्फॉर्मेशन अच्छी मिली हो तो इस वीडियो को लाइक करना है, साथ में इस चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को भी आपको ऑल पे सेलेक्ट कर लेना है। तो चलिए मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।